दिल्ली के कोहाट एनक्लेव इलाके में एक घर में भीषण आग लग गई, जिससे एक ही परिवार के चार लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। मरने वालों में पति पत्नी और दो बच्चे भी शामिल हैं। इसके अलावा आग में तीन लोग गंभीर रूप से घायल हो गए, जिन्हें अंबेडकर हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। स्थानीय लोगों का कहना है कि अगर फायर ब्रिगेड टाइम पर आ जाती तो शायद ये जानें बच सकती थी। आग का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। उन्नाव गैंगरेप मामले में योगी सरकार की लीपापोती के बाद कुलदीप सेंगर को बेहद नाटकीय घटनाक्रम के बाद लखनऊ के इंदिरा नगर इलाके से गिरफ्तार कर लिया गया। आपको बता दें कि सेंगर के खिलाफ एफ I R दर्ज की गई थी, लेकिन उसके खिलाफ पास्को एक्ट का भी मामला दर्ज है। सेंगर को सी बी आई लखनऊ मुख्यालय में रखा गया है। congress सांसद सुप्रिया सुले ने जम्मू कश्मीर के कठुआ में आठ साल की बच्ची की रेप और हत्या के मामले में प्रधानमंत्री narendra modi की चुप्पी पर सवाल उठाए हैं। सुले ने ट्वीट करके पूछा कि सरकार जहां एक तरफ कहती है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ और दूसरी तरफ बच्ची के रेप पर चुप रहती है, जो कि दोषियों का बचाव करने जैसा है। साथ ही उन्होंने सवाल किया, प्रधानमंत्री narendra modi इस मामले पर कैसे चुप रह सकते हैं। उन्नाव कठुआ के रेप केस पर पूरे देश में दिखाई दे रहा है गुस्सा। गुरुवार की आधी रात को congress अध्यक्ष rahul Gandhi अपनी टीम के साथ इंडिया गेट पर उतरे, जहां rahul Gandhi ने देश को झंझोर कर रख देने वाले इन अपराधियों के मामले पर सख्त कार्रवाई की मांग की और महिलाओं की सुरक्षा के मुद्दे को लेकर सिस्टम पर जमकर निशाना साधा। उत्तर प्रदेश पुलिस ने most wanted underworld don Dawood Ibrahim के तीन सहयोगियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस ने बताया कि गिरफ्तार किए गए डी कंपनी तीनों गुर्ग यू पी सिया वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष सैयद वसीम रिजवानी की हत्या का साजिश रच रहे थे। तीनों की पहचान आरिफ, अबरार और सलीम के रूप में हुई है। पुलिस ने उत्तर प्रदेश के बुलंदशहर से तीनों को गिरफ्तार किया है। आपको बता दें कि यूपी सिया सेंट्रल वक्फ बोर्ड के अध्यक्ष वसीम रिजवानी भारत में आतंकवाद के लिए मुस्लिमों को दोषी बताते और अयोध्या में विवाद स्थल पर मंदिर बनवाने जैसे विवादित बयान देते रहे हैं।